मेरे दोस्त ऐसे बहुत से लोग हैं यार जो कमेंट करते हैं, भाई मैं कौन सा मिनोक्सिडिल लगाऊं ताकि मेरी बियर्ड एक महीने में आ जाए, पंद्रह दिन में आ जाए, दो महीने में आ जाए। आएगी बियर्ड आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी, लेकिन मेरे भाई थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। आप लोगों को पता है ना, सब्र का फल बहुत मीठा होता है और इस बंडे ने उसका स्वाद चख लिया है। इसको भी शुरुआत में बहुत तेज़ी थी यार, मेरी बियर्ड नहीं आ रही है, और इसमें बियर्ड आ गई ना तो इस भाई को एक एक दिन की कीमत पता है कि मेरे को क्या क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आएगी तो यार लाइक करना, चैनल को भी यार सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्त आप लोग यहाँ पर देखो, जब इनकी बियर्ड नहीं थी ना तब की ये फोटो है। यहाँ पर देखिए इनकी बियर्ड, मुस्टैच और ये जो चिन्ह पर बियर्ड है ना बस इतना था, और गालों पर जो ना एक दो बाल दिखाई दे रहे होंगे आपको। लेकिन अगर मैं फाइनल रिजल्ट की बात करूँ तो दोस्त आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, आश्चर्यचकित कर देने वाली बियर्ड है ये। तो दोस्त इसमें सारा खेल है पेशेंस का, सब्र का। अगर आप सब्र करना सीख गए ना तो आपकी बियर्ड हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाएगी। और हाँ, बहुत से लोग हैं जो कि यार ब्रांड चेंज करते हैं, भाई मेरे को मार्स से रिजल्ट नहीं मिल रहा है, मैं मिनटॉप यूज करके ही रहूँगा, इस भाई की तरह अपनी बियर्ड उगा के रहूँगा। लेकिन मेरे दोस्त मैं आपको बता दूँ, जल्दबाजी में हमेशा जो भी काम करोगे ना वो बिगड़ ही जाता है, ठीक है। ऐसी गलती नहीं करना है। मेरा काम है आप लोगों को समझाना। अगर आप समझ रहे हो तो यार बहुत अच्छी बात है, अगर आप नहीं समझ रहे हो तो भाई आपके लिए दिक्कत होगी, ठीक है। तो यार मैं इस भाई का आफ्टर एंड बिफोर का रिजल्ट तो मैंने आपको दिखा दिया, लेकिन मैं सोच रहा हूँ थोड़ा और तस्वीर आपको दिखा दूँ ताकि आपको थोड़ा डिटेल में समझ में आ जाए, ठीक है। और हाँ, मैं हमेशा कोशिश करते रहता हूँ भाई अपने चैनल पर आपको जो कुछ बताऊँ लाइव बताऊँ, प्रूफ के साथ बताऊँ, ठीक है। तो चलिए मैं एक इमेज और दिखाता हूँ आप लोगों को। इस ये इमेज मैंने आप लोगों को दिखा दिया, यहाँ पर देखिए, ठीक है, भाई की बियर्ड आ चुकी है, बट अभी उतना अच्छे से टर्मिनल नहीं हुआ है। कहा जाए तो यार सौ परसेंट में पैंतीस परसेंट ही टर्मिनल हुए हैं। यार देखो जो बियर्ड मतलब जो बियर्ड बेबी हेयर्स होते हैं ना, अगर पतले पतले रहेंगे तो भाई थोड़ा भूरे रहते हैं, अगर वही बाल थोड़ा मोटे हो जाते हैं तो भाई ऑटोमेटिक काला हो जाते हैं। यही टर्मिनल और बेबी हेयर्स की पहचान होती है, समझ में आ रहा है ना। जब लड़का सोलह सत्रह साल का होता है ना तो भाई उसके पतले पतले बाल आते हैं, तो आप ध्यान से देखना वहाँ पर जो बियर्ड होती है अब ज़्यादा काला नहीं होती है, मतलब यार पतले बाल रहेंगे तो जाहिर सी बात है थोड़ा भूरे रहेंगे, समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पर देखिए भाई इनका एक और रिजल्ट मैंने आपको दिखा दिया, चलिए थोड़ा और दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए फोटो सब दिखाऊंगा और मैं आपको इंस्टा पर लाइव चैट भी दिखाऊंगा, इन्होंने जो है कि क्या क्या यूज किया अपने beard growth के लिए। यही बंदे जो है कि यार देखो जो बंदा परेशान है ना वो वही बंदा आजकल अपनी बियर्ड को ग्रो कर रहा है। शुरुआत में जो परेशान था मैं उसी का आज रिजल्ट दिखा रहा हूँ, क्योंकि उस बंदे ने जो, जो है कि यार थोड़ा सब्र किया और उसकी बियर्ड आ गई। तो भाई जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करना है। यहाँ पर देखो भाई यहाँ पर थोड़ा डेंसिटी कम है, लेकिन कोई बात नहीं है, beard ग्रो हो रही थी इनकी। और यहाँ पर देखो बिल्कुल है ही नहीं बियर्ड, ठीक है दोस्तों। चलिए मैं आपको इंस्टा पर लाइव चैट दिखाता हूँ भाई को क्या क्या प्रॉब्लम हुआ और इसने अपना ब्रांड चेंज किया या नहीं किया और साथ में क्या क्या यूज कर रहे थे। तो चलिए मैं आपको इंस्टा पर लेके चलता हूँ। दोस्तों अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो भाई चैनल को उखाड़ के फेंक दो, मतलब प्यार से बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक भी कर देना। चलिए दिखाता हूँ। दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इन्होंने हमें इमेज भेजा और इन्होंने खुद बोला अब देखो भाई रिजल्ट है। तो यार रिजल्ट तो मैं आपको दिखा दिया हूँ, चलिए थोड़ा मैं आपको ऊपर लेके चलता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ पर देखिए इन्होंने जितना अपनी तस्वीर मेरे को दिखाई तो मैं आपको एक एक करके आपको दिखा रहा हूँ, सेम वही तस्वीर है, यहाँ पर कोई दूसरा व्यक्ति नहीं है। रिजल्ट देखो भाई, फिर से इन्होंने चैट में बोला मेरे से, ठीक। तो यार मैंने इनका रिजल्ट देख लिया है, थोड़ा और ऊपर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखो भाई भाई बताओ कौन सा लेना है, इन्होंने मिनोक्सिडिल पूछ रहा है। तो भाई यार मैं यही बात हमेशा बोलता हूँ भाई, फाइव परसेंट मिनोक्सिडिल ले लो, ठीक है, सिर्फ फाइव परसेंट ही लेना है। सर के बालों के लिए दस परसेंट होता है, जो बंदा तीन परसेंट यूज करेगा बियर्ड के लिए भाई थोड़ा रिजल्ट स्लो देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर मैं आपको कॉल सॉरी ऑडियो क्लिप से सुनाऊंगा, वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। मैं नहीं चाहता कि आप मेरे वीडियो से बोर हो, बिल्कुल नहीं चाहता आपको बोरिंग फील हो। भाई यहाँ पर देखो Derma roller, सॉरी एक मिनट में, thanks भाई, देखता हूँ आप बता दो कौन सा लूँ Derma roller, करता हूँ कहीं से ऑर्डर, ठीक है। तो भाई देखो अगर मेरे को बोलने में कोई मिस्टेक होती है ना तो दोस्त माफ़ करना, ये शब्द मैं हर एक वीडियो में बोलता हूँ। देखो भाई इंसान हूँ, मेरे मुंह से कुछ भी निकल जाएगा, क्योंकि यार मैं डेली वीडियो बनाता हूँ ना, तो यार आदत है, तो भाई इस पर गौर मत करना। देखो भाई अगर तुम Derma roller की बात करते हो, अभी मैं आपको बताऊंगा Derma roller कैसे आपको यूज करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप सोच रहे हो Derma roller यूज करने के लिए, तो यार zero point five M M का Derma roller ले लेना। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट है, Derma roller फुल ब्लैक भी आता है और ब्लैक आता है, थोड़ा उसका जो Derma roller का नीडल्स होता है ना उसके अंदर का प्लास्टिक ब्लू होता है, तो आप लोग इससे घबराइएगा बिल्कुल नहीं, लेकिन zero point five M M ही होना चाहिए। और बहुत से लोग पूछते हैं भाई Derma roller को कितने टाइम यूज करना है। अगर दोस्त दो टाइम यूज करोगे ना तो आपके स्किन में बहुत ज़्यादा पेन होगा, ठीक है। तो यार आप एक काम कीजिए, एक ही टाइम यूज कीजिए शाम को, ठीक, कम से कम पाँच से छः मिनट, उसके बाद आपकी स्किन तो रेड हो जाएगी यार, क्या दिक्कत है। उसके बाद तुरंत मिनोक्सिडिल लगा लीजिएगा। अगर आप विटलाइज़र यूज करते हो तो भाई विटलाइज़र भी लगा लेना, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बता दिया विटलाइज़र और मिनोक्सिडिल आपको कब लगाना है, Derma roller के बाद ही लगाना है, ठीक है। उसके बाद देखना जब आपकी स्किन रेड हो जाएगी तो यार मिनोक्सिडिल लगाओ या विटलाइज़र लगाओ, मिनोक्सिडिल पाँच मिनट भी नहीं लगेगा, तुरंत एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है, तुरंत सूख जाएगा अगर आपकी स्किन रेड होती है तो। भाई देखो जितना तेज़ी से सूखता है ना मिनोक्सिडिल उतना ही फ़ायदा है आपके लिए, समझ में आ रहा है। और बहुत से लोग हैं जो कि यार मिनोक्सिडिल लगाकर बाहर चले जाते हैं घूमने, समझ में आ रहा है। तो ये गलती नहीं करना है। मैं जब शुरुआत में वीडियो बनाता था ना तो ये शब्द जरूर उसमें बोलता था, भाई आप लोगों को मिनोक्सिडिल लगाकर बाहर नहीं जाना है, घूमने नहीं जाना है। यहाँ पर जो है दोस्तों, यहाँ पर देखिए एक टाइम यूज करने लगा हूँ। तो भाई शुरुआत में जो नए नए होते हैं ना, बहुत मतलब यार तेज़ी होती है Beard growth करने के लिए, दो टाइम बंदा लगाता है। जैसे जैसे दस पंद्रह दिन बीतते जाता है ना तो वो बंदा क्या करता है, एक टाइम यूज करने लगता है, समझ में आ रहा भाई। तो यार देखो जो नए होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा जोश होती है, समझ में आ रहा है। मेरे को भी बहुत जोश थी शुरुआत में, लेकिन मैं भी ठंडा हो गया था मतलब शुरुआत में, तो एक टाइम मैं भी यूज करने लगा और उसी एक टाइम से मैंने बहुत कुछ सीखा, समझ में आ रहा है। अगर आपको मेरा रिजल्ट देखना है दोस्त, मैं कल या परसों वीडियो अपलोड किया था, मैंने उसमें अपना रिजल्ट दिखाया हूँ, वीडियो के लास्ट में या तो बीच में होगा, देख लेना, ठीक। और वैसे भी यार मैं आप ये वॉइस ओवर वीडियो बनाने मेरे को ईजी होता है, फेस कैम वीडियो थोड़ा दिक्कत होता है, समझ में आ रहा है ना भाई। सबका अपना अपना मन पसंद होता है वीडियो क्रिएट करने का, वीडियो बनाने का, समझ में आ रहा है। बहुत से लोग हैं जो कि फेस कैम वीडियो बनाते हैं, बहुत से लोग हैं जो यार वॉइस ओवर वीडियो बनाते हैं, ओके, बट कोई नहीं। यहाँ पर देखो भाई, चलिए थोड़ा मैं आपको शुरू से दिखा देता हूँ। इनका पूरा फोटो तो मैंने आपको दिखाई दिया, चार दिसंबर की है, ओके, ये चार दिसंबर की फ़ोटो है, ठीक है दोस्त।
तो भाई मैंने आपको सब कुछ बता दिया, वन मंथ चौदह दिन का फ़ोटो है ये, यहाँ पर देखो भाई, ठीक है। शायद मैंने आपको ये तस्वीर नहीं दिखाई थी बट इसके लिए सॉरी। और यहाँ पर देखो ये मेरा अभी का फ़ोटो है, ठीक है। तो भाई शुरुआत में इन्होंने हमसे कॉल करने की कोशिश भी की थी, बात करने की कोशिश की थी, बट मैं जो है कि ऑफलाइन था, फिर बाद में मैंने इनसे बात किया, ठीक। तो भाई अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है मिनोक्सिडिल जर्नी में, यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ, वन मंथ प्लस हो गया मिनोक्सिडिल यूज करके यूज यूज़ उसके बाद की पिक है, एक महीना इन्होंने मिनोक्सिडिल यूज़ किया उसके बाद की ये पिक है, समझ में आ रहा है दोस्त। तो यार देखो अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो यार इंस्टा पर आ जाना, मैं आपका रिप्लाई तुरंत दूंगा, ठीक ब्रो। तो भाई चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।